हेलो एवरीवन, कैसे सब? मस्त, एकदम बढ़िया, फर्स्ट क्लास। हमने लास्ट लेक्चर के अंदर देख लिया था कि कंपनी को अगर हमने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को शेयर इश्यू करवाने के हैं तो उसके अंदर दो मेथड थी। हाँ, एक मेथड थी हम जब एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को एक अधिकार देंगे for purchasing the shares in our company. ये एक राइट रहता है जो कि हम हमारे पुराने शेयर होल्डर को पहले शेयर्स ऑफर करते हैं, अगर उन्होंने मना कर दिया तो जाके हम फिर पब्लिक के पास में जाएंगे, वो पर्टिकुलर शेयर्स को इश्यू करवाएंगे। मतलब ये, ये केस के अंदर आप देखोगे ना, राइट इशू के केसेस के अंदर हम एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को पहले ऑफर करते हैं। इसको बोला जाता है, ये राइट को बोला जाता है प्रीएम्प्टिव राइट, कि पुराने शेयर होल्डर के पास में पहले शेयर परचेस करने का अधिकार होता है। ठीक है, ये एक पॉइंट था। अब इसके अलावा जो, जिसके थ्रू हमारे कंपनी के शेयर्स हम एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को इशू करवा सकते हैं, दूसरा राइट आता है Bonus issue. Bonus issue के अंदर कैसे रहता है, हम हमारे पुराने शेयर होल्डर्स को, हम पुराने शेयर होल्डर्स को फ्री ऑफ कॉस्ट में हमारी कंपनी के शेयर इशू करवाएंगे, उनसे एक रुपया भी अपन पैसा नहीं लेंगे। अच्छा, ये करने का लॉजिक क्या है, क्या मतलब ऐसा क्यों करती है कंपनी, एजेंडा क्या है, ये चलो अपन अभी देखते हैं। कोई भी कंपनी के अंदर क्या होता है, कंपनी ने सपोजिंगली कितना भी प्रॉफिट अर्न कर लिया, वो प्रॉफिट अर्न करने के बाद में कंपनी क्या करती है, वो प्रॉफिट को शेयर होल्डर में डिस्ट्रीब्यूट कर देती है। जैसे कंपनी के शेयर होल्डर्स को प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट कर दिए, शेयर होल्डर भी रिलैक्स हो जाते हैं कि अब ठीक है, हमने पैसा इन्वेस्ट किया था, वो इन्वेस्टमेंट के बदले में हमको रिटर्न आ रहा है। लेकिन कंपनी हर साल प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट नहीं करती है, ऐसा कहीं पे भी लिखा हुआ नहीं है कि हर साल कंपनी को प्रॉफिट तो देना ही देना पड़ेगा। ठीक है, कोई कोई साल के अंदर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ये भी डिसाइड कर सकते हैं कि हम ये साल को एक रुपए का भी प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट नहीं करेंगे और वो प्रॉफिट को अपन अक्यूमुलेट करके सेव करके रखेंगे, और because हमारे पास में कोई नवा फ्यूचर में एक नवा प्रोजेक्ट आ रहा है। तो कंपनी क्या करती है, कभी-कभी क्या करती है, कोई प्रॉफिट को अपने पास में स्टोर करके रखती है। वो साल में ना शेयर होल्डर थोड़ा नाराज होते हैं, because company के पास में प्रॉफिट भी हुआ है, वो प्रॉफिट को instead of distributing such profit among share holder, company के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ऐसा डिसाइड करते हैं कि हम प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट नहीं करेंगे। ठीक है, मैं एक हाइपोथेटिकल एग्जांपल ले रहा कि सपोजिंगली रिलायंस जियो कंपनी ने total profit after tax earn करा था, प्रॉफिट सब कुछ टैक्स फैक्स काटने के बाद में कंपनी के पास में एक करोड़ रुपए का प्रॉफिट अवेलेबल था। अब एक करोड़ रुपए का प्रॉफिट कंपनी शेयर होल्डर में डिस्ट्रीब्यूट करना चाहिए, कंपनी ने वैसा नहीं किया। अगला साल भी वैसे आया, कंपनी के पास में एक करोड़ रुपए का डबल से प्रॉफिट आफ्टर टैक्स बचा था, कंपनी ने उसको भी डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया। शेयर होल्डर बहुत नाराज हो गए। शेयर होल्डर ने बोला कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आप हमको हमारा प्रॉफिट रिस्पेक्टिव अब भी के अब भी दे दो in the form of dividend. Board of director बोलते हैं हम आपको ये पर्टिकुलर प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए रेडी नहीं है। शेयर होल्डर्स ने पूछा आखिर ऐसा क्यों, what is the reason, क्या कारण, क्या कारण हो सकता है प्रॉफिट नहीं डिस्ट्रीब्यूट करने का। देखो कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर फिर वो टाइम पे शेयर होल्डर को समझाते हैं कि देखो अगर आप हमारे पास में जो प्रॉफिट अवेलेबल है हम इसको स्टोर इसलिए कर रहे हैं because हमारे पास में नियर फ्यूचर के अंदर एक जियो मार्ट करके एक नवा प्रोजेक्ट चालू करने का हम सोच रहे हैं, जिसके अंदर जो ग्रोसरी सेगमेंट्स के अंदर अपन घुसेंगे और कंपनी बहुत ज्यादा प्रॉफिट अर्न करेगी। वो टाइम पे ज्यादा प्रॉफिट अर्न करेंगी तो ज्यादा प्रॉफिट आपको ज्यादा वो टाइम पे अपन डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे। दो तीन साल आप प्लीज हमसे प्रॉफिट की एक्सपेक्टेशन बंद कर दो, मना कर दो, क्लोज कर दो, हम आपको एक रुपए का भी प्रॉफिट नहीं देंगे, लेकिन आने वाले सालों के अंदर बहुत ज्यादा प्रॉफिट आपको रिटर्न फॉर्मेट में देखने को मिलेगा।
कभी डायरेक्टर अगर शेयर होल्डर माने नहीं तो फिर वो केस के अंदर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के में क्या ऑप्शन अवेलेबल होता है? Board of director generally share holder को बोलते हैं, एक काम करते हैं, हम आपको प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट कर डालेंगे, अब हमारे पास में कैश नहीं बचेगा। अब हमको नवे न्यू ईयर फ्यूचर के अंदर जब नवा प्रोजेक्ट चालू करने का जियो मार्ट, वो टाइम पे हम आपको शेयर इशू करवाएँगे। मतलब वो टाइम पे आपने हमको पैसे देना, हम आपको कंपनी के शेयर इशू करेंगे, बिकॉज हमारे पास में तो पैसा है नहीं। अब देखो कितनी उल्टी सिचुएशन हो रही थी। कंपनी के पास में ऑलरेडी कैश अवेलेबल था, लेकिन कंपनी ने उसको प्रॉफिट के फॉर्मेट में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, डिविडेंड के फॉर्मेट में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। अब कंपनी का पैसा हो गया खत्म। अब कंपनी को जब नवा प्रोजेक्ट चालू करने का है, वो टाइम पे कंपनी वापस शेयर होल्डर से पैसा बुलाएँगी और कम शेयर इशू करवा के वापस पैसा बुलाएँगी और वो प्रोजेक्ट की शुरुआत करेंगे। कितने फालतू की प्रोसेस चालू है। इस वजह से बोर्ड ऑफ डायरेक्टर फिर क्या डिसाइड करते हैं कि कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कंपनी का जो प्रॉफिट अवेलेबल है ना, वो अपने पास में स्टोर करके रखते हैं, उसके बदले में फ्री में शेयर होल्डर्स को शेयर इशू कर, इशू करवा देते, इक्विटी शेयर इशू करवा देते। और ये वाले केस के अंदर शेयर होल्डर हमको कुछ भी एक रुपया भी नहीं देते, फिर भी उनको शेयर इशू करवा के देते थे। उनको कुछ ना कुछ तो रिटर्न में मिल जा रहा है ना, तो शेयर होल्डर रिलैक्स हो जाते हैं कि चलो ठीक है, हमको कुछ ना कुछ रिटर्न में मिल गया और नियर फ्यूचर के अंदर कंपनी जब और प्रॉफिट अर्न करेंगी तो वो टाइम पे हमको वो उतने प्रोपोर्शनेटली ज़्यादा डिविडेंड भी मिलेगा। इस वजह से निर्माण हुआ, इस इस वजह से ये बोनस शेयर्स का चलन चालू हो गया कि कंपनी के पास में बहुत सारा प्रॉफिट अवेलेबल रहता है, कंपनी वो प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट नहीं करती है, बचा के रखती है और ये प्रॉफिट शेयर होल्डर्स को रिटर्न के फॉर्मेट में, उसके रिटर्न के फॉर्मेट में कंपनी पर्टिकुलर शेयर होल्डर्स को फ्री में शेयर इशू करवा देती है, जिसके बदले में कंपनी उनसे एक रुपया भी नहीं लेती है। जनरली ऐसी कौन सी टाइप की कंपनी करती है? आप सोचो एक बार, कौन सी टाइप की कंपनी फ्री में शेयर इशू करवाती होंगी? जनरली जो फाइनेंशियली स्ट्रॉन्गर कंपनीज है ना, वो ऐसे वाले टाइप के शेयर इशू करवाती है। समझा आपको? यस, ठीक है। तो इसके लिए कौन सा कौन सा प्रॉफिट यूज किया जाता है ये अपन देखेंगे। कंपनी एक्ट के क्या क्या प्रोविजंस है फॉर इशूइंग बोनस शेयर्स, ये अपन पर्टिकुलर लेक्चर के अंदर देखने वाले हैं। तो देखो, कंपनी एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को फ्री में शेयर इशू करवाएँगी, फ्री में शेयर इशू करवाएँगी विदाउट एनी कैश। ये शेयर्स को बोला जाता है बोनस शेयर्स। बोनस तो समझता ना, बोनस के बदले में अपने को सामने वाले को कुछ करना पड़ता है क्या? कुछ भी नहीं, फ्री ऑफ कॉस्ट में रहता है। वैसे ही अपन शेयर्स जो फ्री ऑफ कॉस्ट में शेयर होल्डर को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे वो वाले शेयर्स को बोला जाएगा बोनस शेयर्स, और ये पूरे इशू को बोला जाता है बोनस इशू। पक्का? यस। चलो आ जाओ, कंपनीज एक्ट की क्या प्रोविजन है इसके बारे में। अच्छा, पहली बात तो बोनस शेयर का मतलब क्या होता है अपन पहले वो देते हैं। Bonus shares are fully paid up share issued free of cost to the existing share holder. ओहो, दो minute, What is bonus share? मैं वापस एक बार ले रहा हूं। What is bonus share? Bonus shares are bonus shares are fully paid up share issued free of cost to the existing equity shareholder in proportion to their share holding. Bonus shares are fully paid up share. हर एक हर एक वर्ड का ना बहुत डीप मीनिंग है। Bonus shares are fully paid up share मतलब हाफली पेड अप शेयर नहीं है, ये ऐसे वाले शेयर्स है जिसके बदले में इक्विटी शेयर होल्डर को हमको एक, एक रुपया भी नहीं देने का है और फिर भी हम उनके फ्री ऑफ कॉस्ट में fully paid up share issue करवा रहे हैं। Issued free of cost to the existing share equity share holders. Existing equity share holder का मतलब क्या? एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर होल्डर का मतलब क्या? हम न्यू शेयर होल्डर को शेयर्स नहीं ऑफर करेंगे, हम पुराने वाले शेयर होल्डर्स को फ्री ऑफ कॉस्ट में शेयर्स ऑफर करने वाले हैं।
In proportion to their share holding. क्या प्रोपोर्शन में? जो प्रोपोर्शन के अंदर उन्होंने हमारी कंपनी के अंदर ऑलरेडी शेयर इशू करके रखे हुआ है, होल्ड करके रखे हुआ है। तो जनरली कंपनी कैसे बोनस इशू कैसे ऑफर करती है? जो जो भी हमारी कंपनी में 10 शेयर होल्ड करता है हम उसे एक शेयर फ्री में ऑफर करेंगे। जो 100 शेयर होल्ड करता हूँ उसे 10 शेयर फ्री में मिलेंगे। जो 1000 शेयर होल्ड करके रखता हूँ, 1000 शेयर्स का शेयर होल्डर हूँ, उसको 100 शेयर फ्री में मिलेंगे। वन इस टू टेन का रेशियो बोल सकते हैं इसको, पक्का। तो bonus shares are fully paid up share issued free of cost to the existing share holder of the company in proportion to their share holding. जितनी भी शेयर होल्डिंग वो होल्ड कर रहे हैं उसके प्रोपोर्शन में अपन उनको शेयर इशू करवाएंगे। Usually a financially sound company issues bonus share out of the accumulated distributable profit और रिजर्व। क्या बोले? Generally a financially sound company जो होती है जिसके पास में भर भर के प्रॉफिट अवेलेबल है, आउट ऑफ his accumulated और डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट और reserve. Out, out of his accumulated, accumulated का मतलब क्या होता है? जितने भी प्रॉफिट उसने अक्यूमुलेट बचा बचा के रखे हुआ है, ऐसे वाला प्रॉफिट जो डिस्ट्रीब्यूट कर सकते थे लेकिन किया नहीं, और reserve. Hence as a profit or reserve are, uh, are capitalized, it is also called as capitalization of profit or reserve. Since ये केस के अंदर अपन प्रॉफिट्स को कैपिटल, इक्विटी शेयर कैपिटल में कन्वर्ट कर रहे हैं, हम पुराने वाले प्रॉफिट को इक्विटी शेयर कैपिटल्स के अंदर कन्वर्ट कर रहे हैं, इसको कैपिटलाइजेशन ऑफ प्रॉफिट भी बोला जाता है। एकदम लॉजिकली आप समझ रहे हैं ना क्या होता है। Bonus shares are fully paid up equity shares issued free of cost to the existing share holders in proportion to the existing share holding. Bonus share usually a financially sound company, जो कि फाइनेंशियली साउंड कंपनी है, जनरली जो स्ट्रॉन्गर जो प्रॉफिट वाली कंपनी है वो इस टाइप के शेयर इश्यू करवाती है out of distributable accumulated distributable profit और reserve. This type of profit is also also called as, sorry, this type of issue is also known as capitalization of profit और रिजर्व। यहां तो समझा आपको? यस, पक्का? यस। अब अपन देखिए कंपनीज एक्ट की क्या प्रोविजंस है फॉर इश्यूइंग बोनस शेयर्स। मतलब कंपनीज एक्ट कौन से कौन से पॉइंट कंपलसरी करता है कि अगर आपको बोनस शेयर इश्यू करने हैं तो आपको ये, ये प्रोविजन को फॉलो करना पड़ेगा। पहली बात तो आप जब इक्विटी, आ, बोनस शेयर इश्यू करवा रहे हो तो आपने उसको फ्री ऑफ कॉस्ट में इश्यू कराना चाहिए और वो हमेशा फुल्ली पेड अप शेयर ही रहना चाहिए। पहला पॉइंट क्या होता है कि बोनस शेयर आप जो इश्यू कर रहे हैं ना, आप खुद ही बोल रहे हैं ना उसको बोनस शेयर है, तो उसके बदले में आपने एक रुपया भी नहीं लेना। सेकेंडली, वो हमेशा फुल्ली पेड अप शेयर्स रहना चाहिए, पार्टली पेड अप शेयर्स नहीं रहना चाहिए। तो bonus shares are fully paid up shares, हमेशा फुल्ली पेड अप शेयर रहेंगे। A company can issue bonus share only out of free reserve, securities premium account और कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व। ये देखो, ये तीन चीजों की बात कर रहा कंपनी सिर्फ ये तीन चीजों में से ही प्रॉफिट को, मतलब ये तीन चीजों को यूज करके ही कंपनी बोनस शेयर इश्यू करवा सकती है। पहला है फ्री रिजर्व। क्या है? Free reserve. Free reserve का मतलब क्या? ऐसे वाला टाइप का रिजर्व जिसको कोई, मतलब इसके ऊपर, आ, किसी का कंपनी से कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। आपको याद है एक डिबेंचर रिडम्पशन रिजर्व था। डिबेंचर रिडम्पशन रिजर्व ना, ये फ्री रिजर्व नहीं था। फ्री रिजर्व क्यों नहीं था? Because debenture redemption reserve के अंदर अपन हर साल प्रॉफिट का थोड़ा थोड़ा हिस्सा ट्रांसफर करते थे और ये वाला प्रॉफिट, ये वाला प्रॉफिट का ये वाले रिजर्व का पैसा सिर्फ आप डिबेंचर्स को रिपेमेंट करने के लिए ही यूज करने वाले हो, ऐसा देखे थे अपन ने। लेकिन फ्री रिजर्व की ना ऐसी कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं रहती है। Free reserve is free, free, आप कोई भी पैसा, कोई भी वो, वो वाला पैसा किसी भी एक्टिविटी के लिए यूज कर सकते हो। तो आप फ्री रिजर्व में से प्रॉफिट यूज कर सकते हो फॉर इशूइंग बोनस शेयर। दूसरा, for by issuing securities premium account. आपको याद है मैंने स्टार्टिंग में बोला था सौ रुपए का शेयर एक सौ तीस रुपए में इशू किया था अपन ने। आखिर इसके पहले अभी क्वेश्चन आया था उसके अंदर, इसके पहले एक टॉपिक आया था उसके अंदर देखा था अपन ने कि कंपनी क्या करती है, सौ रुपए का शेयर एक सौ तीस रुपए में इशू किया, तीस रुपए कंपनी सिक्योरिटीज प्रीमियम एक्स्ट्रा का मनी यूज कर रही है, बुला रही है शेयर होल्डर से। ये जो प्रीमियम का अमाउंट है ना बेटा, ये थर्टी रुपीज, ये थर्टी रुपीज का भी पैसा आप यूज करके फ्री ऑफ कॉस्ट में शेयर इशू करवा सकते हो। इसके बाद में capital, capital redemption reserve account का भी पैसा आप यूज करके शेयर इशू करवा सकते हो। What is this C R R, capital redemption reserve का मतलब क्या होता है? कंपनी ना प्रीफरेंस शेयर होल्डर्स को टाइम टू टाइम पे रिपेमेंट करने के लिए एक अकाउंट बनाती है, उसको बोला जाता है कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व, या ऐसा टाइप का रिजर्व रहता है जिसको कंपनी थोड़ा सा सेट असाइड करना चालू करती है। और ये वाले शेयर्स को सेट असाइड करके कंपनी, मतलब क्या बोलना चाहता हूं मैं कि ऐसे टाइप के शेयर, अ, जो पैसा रहता है कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व, ये सिर्फ इक्विटी शेयर कैपिटल और प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को जब पैसा वापस देना होगा उसके लिए ही सिर्फ ये पैसा यूज करते हैं। मतलब जैसे अपन डिबेंचर्स को रिडम्पशन करने के लिए डिबेंचर रिडम्पशन रिजर्व बनाते थे, वैसे ही कैपिटल को भी रिडम्पशन करने के लिए कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व अकाउंट बनाते थे। और सिर्फ ये वाला पैसा आपको सिर्फ वही एक्टिविटी के लिए ही यूज करना पड़ता है। पॉइंट समझा क्या आपको? यस। तो कंपनी टोटल तीन चीजों का प्रॉफिट यूज कर सकती है, current year sorry free reserve का, सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व का अकाउंट का, और सीआरआर का कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व अकाउंट का पैसा यूज कर सकती है। एक चीज जो प्रॉफिट कंपनी कभी भी इशू नहीं कर सकती है, अगर कंपनी ने नियर फ्यूचर के अंदर ना असेट्स को रिवैल्यू करके ओवर वैल्यूएशन पे लाया है। मतलब मैं एक आधा एग्जांपल लेता, सपोजिंगली हमारी दस करोड़ की जमीन थी, दस करोड़ की जमीन की आज कीमत हो गई है पंद्रह करोड़ रुपया, पांच करोड़ रुपया बढ़ गया, प्रॉफिट बढ़ आ गया अपने पास में, आया नहीं है। ये सिर्फ हमारी बुक्स के अंदर हमने एंट्री पास करी, क्या हमारे दस करोड़ की जमीन को हमने पंद्रह करोड़ पे शो करना चालू कर दिया। अब दस करोड़ की जमीन जो पंद्रह करोड़ पे दिख रही है, पांच करोड़ का एक्स्ट्रा जो प्रॉफिट दिख रहा है, ये एक्स्ट्रा प्रॉफिट को आप कभी भी यूज करके बोनस शेयर इशू नहीं करवा सकते। ऐसा कंपनी एक्ट को रिस्ट्रिक्शन है, कंपनी एक्ट ऐसा रिस्ट्रिक्ट करता है। ऐसा क्यों रिस्ट्रिक्शन है? ये आपने आपने प्रॉफिट अर्न कर लिया क्या? नहीं। प्रॉफिट इंसान कब अर्न करता? प्रॉफिट इंसान कब अर्न करता? अगर मैंने जमीन बेच देता था दस करोड़ की पंद्रह करोड़ पे, तो पांच करोड़ रुपए का प्रॉफिट मेरे पास में आता था। ये तो क्या हो गया, मैंने अभी बेचा नहीं, सिर्फ मार्केट के अंदर एक आधा आदमी हमारे पास में आया, उसने बोला कि भैया आपकी जमीन पंद्रह करोड़ में मैं लेने के लिए तैयार हूँ। मैं बोला अरे दस करोड़ की जगह पंद्रह करोड़ की होगी, हम एक काम करते वो वाला प्रॉफिट तो हमको हो ही गया। प्रॉफिट हुआ क्या? नहीं। प्रॉफिट कब होगा बच्चों? जब अपन वो पर्टिकुलर जमीन बेचेंगे। तो उन्होंने क्या बोला, आप कभी भी a company can not issue bonus share out of its reserve created by revaluation of assets, out of its reserve created by revaluation of assets. उसके बाद में आता है कंपनी जब भी बोनस शेयर इशू करवाएंगे ना, तो बोनस शेयर इशू करने टाइम पे पहला कभी भी ऐसा नहीं होना चाहिए एक बार कंपनी ने कमिटमेंट कर दिया कि हम तुम्हारे को बोनस शेयर इशू करेंगे तो कभी भी उसको कैंसिल नहीं करवा सकते। ऐसा नहीं कर सकते यार अब सॉरी कनकन टप्पू वापस, ए हम तो मजाक कर रहे थे, हम आपको कोई बोनस शेयर फुकट में शेयर इशू नहीं करवाने वाले, ऐसा नहीं कर सकते अपन।
एक बार जो तुमने कंपनी ने कमिटमेंट कर दिया तो वो अब किसी और की भी नहीं सुनेंगी, उनको तो कंपलसरीली सारे के सारे इक्विटी शेयर होल्डर को बोनस शेयर तो देना ही देना पड़ेगा। सेकेंडली, आप कभी ऐसा नहीं कर सकते अपन डिविडेंड देने वाले थे, अपन ने डिविडेंड कैंसिल करके बोनस शेयर इशू करवा दिया, ऐसे भी नहीं करना चाहिए अपन ने, ठीक है। तो कंपनी ने दो चीजें नहीं करना चाहिए, एक बार कमिटमेंट करने के बाद में उसको तोड़ना नहीं चाहिए, दूसरा डिविडेंड नहीं देने के बदले, मतलब सॉरी हम डिविडेंड देने वाले थे, Can not pay dividend instead of bonus shares, मतलब सॉरी हम बोनस शेयर इशू करने वाले थे, हमने बोनस शेयर को कैंसिल कर दिया, हमने बोनस शेयर को कैंसिल कर दिया और उसके बदले में डिविडेंड दे दिया, ऐसा नहीं करना चाहिए आपने। एक बार जो बोल दिया आपने उसके वो बात के ऊपर हमेशा फर्म रहने को होना। और कभी भी ना एक बार आपको अगर फ्री में शेयर्स मिल रहे हैं तो आप वो किसी और को ट्रांसफर करोगे क्या? नहीं। तो ऐसा एक कंपनी के अंदर ऐसा एक स्टेटमेंट डाल के रखे हुआ है, कंपनी ने एक बार जो शेयर इशू करने का बोल दिया तो वो इक्विटी शेयर होल्डर वो वाले शेयर किसी और को ट्रांसफर नहीं कर सकता है। मतलब जो फ्री वाले शेयर है वो किसी और पर्सन को ट्रांसफर, मतलब रिसीव करने का अधिकार किसी और को ट्रांसफर नहीं कर सकता है। आपको याद है कि अपन राइट शेयर्स के अंदर देखे थे कि कभी भी इक्विटी शेयर होल्डर के पास में, उनके पास में जब शेयर्स आ रहे हैं तो वो किसी और पर्सन को वो अपना अधिकार ट्रांसफर कर सकते थे, लेकिन equity share holder sorry bonus shares के अंदर वैसा नहीं है। बोनस शेयर आपको मिल रहा है तो आपके पास में ही रहने चाहिए वो, आप किसी और पर्सन को उसको शेयर्स को ट्रांसफर नहीं करवा सकते हो। पक्का? हाँ, एक बार आपको शेयर्स अलॉट हो गए हैं, आप उसके बाद में शेयर्स अलॉटमेंट होने के बाद में वो शेयर्स को ट्रांसफर कर सकते हो। जब तक अलॉटमेंट ही आना बाकी है, मैं पागल हो गया, मेरे को फ्री में शेयर्स मिल रहे हैं, मैं उसको बोल रहा हूँ मेरे को मत दो, इसको दे डालो, ऐसा पागल चाले करूँगा क्या मैं? नहीं, मेरे को मिल रहे तो मेरे को मैं अपने पास ही रखूँगा, ठीक है। तो पहला क्या है, it can it can not, it also can not issue bonus share instead of paying dividend. मतलब हमको डिविडेंड देना था तो डिविडेंड कैंसिल करके अपन ने बोनस शेयर इशू करवा दिया, वैसा नहीं करना चाहिए, ठीक है। या बोनस शेयर कैंसिल करवा के डिविडेंड देना चाहिए, ऐसे, ऐसे कोई काम रिकामी काम अपन ने नहीं करना चाहिए। एक बार अगर कंपनी ने डिक्लेयर कर दिया था, अनाउंस कर दिया था, उसको कभी भी विड्रॉ नहीं करना चाहिए। Once the announcement of for bonus share is made by the board of director, it can not be withdrawn. एक बार कंपनी ने अनाउंसमेंट कर दिया, उसको अपन विड्रॉ नहीं कर सकते। The share holder can not renounce, that is give it away their bonus share to another person. Renounce भी नहीं कर सकते, इसको रिनाउंसमेंट ऑफ राइट्स भी बोलते हैं, रिनाउंसमेंट ऑफ बोनस शेयर्स ऐसे बोलते हैं। तो कंपनी के जो पर्टिकुलर शेयर होल्डर के पास में वो बोनस आ रहा है, कंपनी के शेयर होल्डर ने किसी और पर्सन को भी वो शेयर्स को ट्रांसफर नहीं करना चाहिए। There is no minimum subscription to be collected, मतलब कहीं पे भी ऐसा कोई मिनिमम सब्सक्रिप्शन की क्राइटेरिया नहीं है। मिनिमम सब्सक्रिप्शन का मतलब क्या है? देखो, मिनिमम सब्सक्रिप्शन का अपने राइट शेयर्स के अंदर देखे थे कि हम जब शेयर्स इश्यू करवा रहे हैं तो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर या नवे शेयर होल्डर्स, हाँ दोनों में से दोनों के पास में अपन देते थे। हमारे एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर ने मना कर दिया तो अपन पब्लिक के पास में जाते थे, तो पुराने वाले शेयर होल्डर प्लस नवे वाले शेयर होल्डर से दोनों मिला के 90% तक का सब्सक्रिप्शन हो जाना चाहिए। बोनस शेयर्स के अंदर हम सिर्फ सामने वाले से एक रुपया भी नहीं ले रहे हैं, उसके अंदर 90% वाला सब्सक्रिप्शन का क्लॉज ही नहीं है, कोई मिनिमम सब्सक्रिप्शन की क्राइटेरिया ही नहीं है। कोई भी पर्सन को अपन शेयर इशू करवा रहे तो फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे, हमारे पास में कुछ पैसा आने वाला है क्या? जब पैसा ही नहीं आ रहा तो वो 90% वाली कंडीशन अपन लगाएँगे क्या, जब तक 90% तक पैसा नहीं आ जाता तब तक अपन शेयर इशू नहीं करेंगे। अरे फ्री ऑफ कॉस्ट में इशू करवा रहे, अपन जितने चाहो उतने इशू करवा सकते हैं। तो there is no criteria for minimum subscription to be collected.
पक्का? Yes. To recall once again, हम बोनस शेयर्स कब देते हैं, कौन सी कंपनी कब देती है? सपोजिंगली कंपनी ने बहुत सालों से प्रॉफिट अर्न करे हुआ है, लेकिन वो प्रॉफिट को कंपनी नियर फ्यूचर के अंदर कोई नए प्रोजेक्ट के अंदर इन्वेस्ट करने वाली, करना चाहती है और कंपनी वो प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर रही है। मैं वापस बीच में आ जाता। कंपनी ने सपोजिंगली बहुत सारा प्रॉफिट अर्न किया है और वो profit company distribute share holders को नहीं करना चाहती है, because उसके पास में एक नवा फ्यूचर में प्रोजेक्ट आने वाला है। वो पर्टिकुलर सिचुएशन के अंदर कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर चाहे तो वो प्रॉफिट्स को कन्वर्ट करवा सकते हैं इक्विटी शेयर्स के अंदर और शेयर होल्डर्स को फ्री ऑफ कॉस्ट में वो शेयर्स को इशू करवा देंगे। ये वाले क्राइटेरिया को बोला जाता है, ये वाली चीज को बोला जाता है, ये वाली चीज को बोला जाता है कैपिटलाइजेशन ऑफ प्रॉफिट, जिसके अंदर अपन एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को एक सर्टन प्रोपोर्शन के अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट में fully paid up share issue करेंगे। तो डेफिनेशन ने ऐसे बोला था, bonus shares are fully paid up shares issued free of cost to the existing shareholder of the company in proportion to their share holding. पक्का यहां तक तो क्लियर था। इसके अंदर जनरली एक फाइनेंशियली साउंड कंपनीज ऐसे टाइप का प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट करवाती है। आ, इसके अंदर ये कंपनीज को जो कंपनी शेयर इशू करवा रही है, ये केस में टोटल तीन चीजों का पैसा यूज कर सकते हैं वो। एक तो फ्री रिजर्व का पैसा यूज कर सकते हैं, सिक्योरिटीज प्रीमियम अकाउंट का पैसा यूज कर सकते हैं और आखिरी कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व का अकाउंट यूज करके पैसा यूज करके वो कर सकते, मतलब बोनस शेयर इशू करवा सकते हैं। एक बार अगर उन्होंने कमिटमेंट कर दिया कि हम पे करने वाले हैं, कभी भी उसको कैंसिल नहीं करवा सकते। कभी भी हम डिविडेंड बांटने वाले थे, डिविडेंड को कैंसिल करके हमने बोनस शेयर इशू कर दिया, या बोनस शेयर हमने कमिटमेंट कर दिया था उसको कैंसिल करके हमने डिविडेंड बांट दिया, ऐसे काम नहीं करने को होना। एक बार आपने अनाउंसमेंट करने के बाद में आप कभी भी बोनस शेयर्स को वापस कॉल बैक नहीं करवा सकते हो। ये सारे के सारे पॉइंट्स थे। और, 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 और एक पॉइंट था, बस एक लास्ट पॉइंट बाकी था मेरा कि हाँ, आप कभी भी उस रिनाउंस नहीं कर सकते, बोनस शेयर्स कभी भी रिनाउंसेबल नहीं है। आप एक पर्सन किसी दूसरे पर्सन को कभी भी ट्रांसफर नहीं कर सकते और कहीं पे भी सब्सक्रिप्शन, मिनिमम सब्सक्रिप्शन इतना इतना अमाउंट रिसीव होना चाहिए बोनस शेयर्स के अंदर, ऐसा भी क्राइटेरिया नहीं रहता है। I hope आपको यहाँ तक अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा बोनस शेयर्स क्या होते हैं, उनकी क्या क्या टर्म्स एंड कंडीशंस हमको फॉलो करनी पड़ती है, ये सारा का सारा पॉइंट आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। If yes, हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर देखेंगे कि अगर हमारी कंपनी को शेयर्स इशू करवाने के हैं तो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को इशू करवा सकते हैं। उसके अंदर दो मेथड थी, वो दोनों मेथड हमने देख लिया, राइट इशू के थ्रू भी और बोनस इशू के थ्रू भी। अब एक मेथड ऐसी आएंगी, हम न्यू शेयर होल्डर्स को, सॉरी, हम हमारे एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज को शेयर इशू करवाने वाले हैं। क्या बोला मैंने? हम हमारे एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज को चार तरीकों से शेयर इशू करवाएंगे, चाहे वो E S O S employee stock option scheme होंगी, employees equity share purchase scheme होंगी, एम्प्लॉयज शेयर परचेज स्कीम होंगी, स्वेट इक्विटी होंगी और, और, और सार्स होगा, स्टॉक अप्रिसिएशन राइट होगा। इसके थ्रू हम हमारे एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज को कंपनी का शेयर होल्डर बनाएंगे। गॉट गॉट यस। हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर ये पर्टिकुलर टॉपिक देखेंगे, जो कि बहुत लॉजिकल चीज है कि कंपनी ये करके ना कंपनी को भी एडवांटेज मिल जाता है और शेयर होल्डर को भी एडवांटेज मिल जाता है, मतलब एक तीर से दो निशाने हो जाते हैं, बहुत काम का लॉजिक है। ठीक है, सो I hope आपके लेक्चर अच्छा लगा होगा। If yes, आप आपके फ्रेंड्स के साथ में ये पर्टिकुलर लेक्चर को प्लीज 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 शेयर करना, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर करना। ठीक है, till then take care, bye bye.